हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और फिर से आपके अपने लर्निंग प्लेटफॉर्म ExamView पे। गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि आज आपका Hpssc clerk post code 839 का एग्ज़ाम था। I hope आप सभी का एग्ज़ाम अच्छे से हुआ होगा। और साथ ही में इस वीडियो में हम answer key को डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें और साथ ही में लास्ट में ज़रूर बताएं कि आपने कितना स्कोर इस एग्ज़ाम में किया है, ताकि कट ऑफ की जो प्रिडिक्शन है वो अच्छे से की जा सके। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं सिर्फ आंसर ही बताऊंगा, अगर क्वेश्चन पढ़ने लगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो देखते रहिए आप अपनी सीरीज के हिसाब से। ये जो है मेरी, अ, डी सीरीज है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन था, इसका ऑप्शन नंबर डी जो है पति जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगर सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर सिंगापुर जो है वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेजर्ट नाइट 21 जो है वो भारत और फ्रांस के बीच जो है वो किए जाने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। Next question, India innovation index किसने रिलीज़ किया है? तो ये किया है नीति आयोग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने मनरेगा के अंतर्गत जो काम के दिन थे उनको 100 से 150 कर दिया है? तो ये किया है उत्तराखंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के हाल ही में सत्र की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो ये की है भारत ने। ऑप्शन नंबर ए जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Next question, अ, Hindi writers guild Canada द्वारा साहित्य गौरव सम्मान पुरस्कार किसे दिया गया है? तो option number D Ramesh Pokhriyal Nishank ji को ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो मार्स डिगर प्रोब जिनका नाम अब मोल दिया गया है वो उन्हें मृत घोषित कर दिया है, तो ये किस देश के है? तो ये है आपके यूएसए के। ऑप्शन नंबर सी जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आइस स्तूप स्वास्थ्य पोर्टल और प्रयास डैशबोर्ड जो कि हाल ही में समाचारों में थे, ये किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए थे? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स यानी कि ऑप्शन नंबर ए जनजातीय मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोसकोस किस क्षेत्र का मुख्य भोजन है जिसे हाल ही में यूनेस्को द्वारा कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था? तो option number C North America जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस्वाटिनी जो हाल ही में उसके प्रधानमंत्री की मृत्यु के संबंध में समाचारों में था, किस महाद्वीप में स्थित है? इस्वाटिनी जो है वो किस महाद्वीप में स्थित है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर डी अफ्रीका महाद्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश सेक्शन से थे, यहाँ पर आपको जो करेक्ट स्पेल्ड वर्ड है वो बताने थे। तो यहाँ पर देखिए जो आपका क्वेश्चन नंबर 12 है इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। और अगर बात करें क्वेश्चन नंबर 13 की तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगर क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए। अगर क्वेश्चन नंबर 15 देखो तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। और अगर बात करें क्वेश्चन नंबर 16 की तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। अब बात करें 17 से 21, यहाँ पर आपको बताना था कि इसमें चार में से कौन सा ऑप्शन सही लगेगा। तो 17 में जो है वो आपका ऑप्शन नंबर ए फार जो है वो यहाँ पर यूज़ होगा। और बात करें I have lived in Delhi 18वां क्वेश्चन, तो इसमें जो है वो आपका ऑप्शन नंबर डी बी जो है फॉर 5 ईयर्स ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए थ्रू जो है वो यूज़ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो है ट्वेंटी, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए वर्कड आएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यहाँ पर आपका आएगा वैन, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर दिया हुआ है। अगर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करें तो यहाँ पर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करें तो यहाँ पर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगर बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही आंसर रहने वाला है। Next question, question number twenty five, इसका जो है वो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। Next question, question number twenty six, option number A जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और अब यहाँ पर आपको अपोजिट इन मीनिंग बताने थे ट्वेंटी सेवन से लेकर थर्टी वन तक। तो देखिए यहाँ पर जो आपका ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी कॉमेडी हो जाएगा। और अगर बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तो यहाँ पर जो है वो आपका question number option number B जो है वो सही आंसर हो जाएगा। Next question, question number twenty nine, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है वो इसका ऑप्शन नंबर ए रिलीज जो है वो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इसका ऑप्शन नंबर ए स्लोवेनली जो है वो इसका सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी सेक्शन से है बत्तीस से लेकर छत्तीस तक। तो यहाँ पर आपको बताना था कि शुद्ध शब्द कौन सा है। तो जो आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नहीं दोस्तों यहाँ पर जो है वो आपका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी जो है वो ये सही आंसर होगा। और अगर बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री तो इसमें जो है आपका ए ऑप्शन यहाँ पर सही रहने वाला है। अगर बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही आंसर रहने वाला है। बात करें थर्टी फाइव की तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन, थर्टी सिक्स में आपका यहाँ पर सी ऑप्शन जो है वो सही रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन, तो यहाँ पर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर ए पीठाधीश सही आंसर रहने वाला है। अगर थर्टी एट की बात करें तो यहाँ पर आपका भी ऑप्शन नंबर बी स्थानीय कर सही आंसर रहेगा। और अगर बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तो गैजेट जो है वो राजपत्र को कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका सही आंसर यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो चालीस का सही आंसर हो जाएगा। फोर्टी वन का जो है वो आपका अपर्याप्त यानी डी जो है सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पर आपको बताना है कि समास रेखांकित में कौन सा समास है, तो यहाँ पर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर ए तत्पुरुष जो है वो सही आंसर रहने वाला है। अत्याधिक का संधि विच्छेद कौन सा है, तो अति प्लस अधिक ऑप्शन नंबर सी जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है। पलंग का तत्सम शब्द है तो प्यंक जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है। देशज शब्द बताना है आपको, कपास, कमीज, गमला, चुगली, तो ऑप्शन नंबर ए कपास जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है। चंचल का स्त्रीलिंग है तो चंचल का जो स्त्रीलिंग है वो आपका चंचला हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है।
गिरी का बहुवचन है तो गिरी का जो बहुवचन है वो गिरी ही होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मीठा की भाववाचक संज्ञा है तो ऑप्शन नंबर सी मिठास जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Next question, question number forty nine, साहस का विशेषण है तो साहसी ए ऑप्शन जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। उल्लू का पर्यायवाची शब्द जो है वो हो जाएगा हो जाएगा आपका यहाँ पर पेचक, ऑप्शन नंबर ए। विलाप में प्रत्यय है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आप जो है यहाँ पर प्रत्यय है। नेक्स्ट क्वेश्चन हिस्ट्री सेक्शन के, सिंधु घाटी के लोगों के व्यापारिक संबंध थे कहाँ से थे? तो ये थे ऑप्शन नंबर डी मेसोपोटामिया से। ब्राह्मण पुस्तकों का संबंध है तो ये है कर्मकांड से, क्योंकि ब्राह्मण तो कर्मकांड ही करते हैं, तो इसी का क्वेश्चन था। भगवान का बुद्ध, भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम, ये हुआ था इनका जन्म लुम्बिनी में, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? तो ये पाटलिपुत्र में हुई थी। ये आपका है question number fifty five, option number C जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Next question, question number fifty six, इसका ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खारवेल ने कहाँ पर शासन किया था? तो इसने किया था आपका कलिंग पे, ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वातापी राजधानी थी, किसकी राजधानी थी? तो यह थी चालुक्य की, ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका सही आंसर रहने वाला है। Next question, question number fifty nine, बाजार नियंत्रण मध्यकालीन भारत में प्रथम बार किसके द्वारा लाया गया था? तो ये लाया गया था Alauddin Khilji, option number A जो है वो सही आंसर होने रह, रह वाला है। कबीर किसके शिष्य थे? तो कबीर जो थे वो रामानंद के शिष्य थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आगे भी आपके एग्जाम में रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी हसन ने, ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका इसमें सही आंसर रहने वाला है। अब है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान कहाँ पर है? तो इनका जन्म स्थान है पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्याय की जंजीर किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो बताइए किसके द्वारा? तो इसका जो है वो आपका ऑप्शन नंबर सी शाहजहां भोज जो है वो सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, भारत में समुद्री मार्ग की खोज कब की थी? तो ये हुई थी फोर्टीन नाइन्टी एट एडी में। दिल्ली का लाल किला किसके द्वारा बनाया गया था? तो किसके द्वारा बनाया गया था? इसी सा क्वेश्चन है, सभी को पता है, शाहजहां द्वारा ये किला बनाया गया था। तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो तुलसीदास जी जो थे वो अकबर के समकालीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको अपनी स्क्रीन पर विजिबल हो रहा होगा, भारत में गांधी जी का प्रथम अनशन किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये जितने भी अब क्वेश्चन आपके यहाँ पर रिमेनिंग बचते हैं, इनके जो आंसर है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ExamView टू पे मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको वहाँ पर भी answer key नहीं मिलती है तो यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक WhatsApp नंबर भी देखने को मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी डायरेक्टली मुझसे बात करके जो answer key है उसे ले सकते हैं, ताकि आपको पता चल सके कि आपके यहाँ पर कितने मार्क्स बन रहे हैं। और दोस्तों सभी को जो है वो अपने मार्क्स जो है कमेंट बॉक्स में टाइप करने हैं, ताकि जल्द से जल्द हम कट ऑफ पर भी कुछ वीडियो वगैरह बना सकें। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।